हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक अध्याय पढ़ेंगे जिसका नाम है जन्मदिन का उपहार। अब सबका जन्मदिन आता है हर साल, सबको उपहार मिलते हैं, यही इस अध्याय में बताया गया है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। आज सुहानी का जन्मदिन था। वह सुबह सुबह उठी, नहा धोकर तैयार हुई, फिर बालों में कंघी करके अपना मनपसंद रिबन बांधा। मनपसंद का अर्थ होता है बच्चों जो अपने मन को भाए, उसे कहते हैं मनपसंद। सुहानी के पास ढेर सारे रिबन थे, परंतु यह सुनहरा रिबन उसे सबसे ज़्यादा पसंद था। सुनहरा यानी सुनहरे रंग वाला। कुछ देर बाद सुहानी केक लाने अपनी माँ के साथ बाजार गई। वहाँ घूमते घूमते ना जाने कब वह रिबन सुहानी के बालों से खिसक कर गिर गया। रिबन वहीं पर पड़ा रहा और पड़ा पड़ा गंदा हो गया। अचानक घने बादल छा गए, तेज हवाएं चलने लगी। हवा के झोंके से सुहानी का रिबन उड़ गया। ऊपर नीचे बल खाता हुआ रिबन एक बाड़ में उलझ गया। मैला रिबन वहीं अटका हवा में लहराता रहा। बूंदाबांदी होने लगी। बूंदाबांदी का अर्थ होता है छोटी छोटे बूंदे गिरना। पानी ने सुहानी के रिबन को धोकर साफ कर दिया। पानी रुकने पर धूप खिलाई। खिल का अर्थ होता है वापस आना, खिल जाना। बाढ़ से लटका रिबन धीरे धीरे सूखने लगा। सुहानी बहुत दुखी थी क्योंकि उसका रिबन खो गया था। शाम हो रही थी। वह अपनी सखी राधिका का इंतजार कर रही थी। इंतजार का अर्थ होता है प्रतीक्षा। तो सुहानी क्या कर रही थी? अपनी सखी यानी अपनी मित्र राधिका का इंतजार कर रही थी, लेकिन दुखी भी थी क्योंकि उसका रिबन खो गया था। राधिका सुहानी के घर जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। वह अपनी माँ की प्रतीक्षा कर रही थी। उसकी माँ किसी बीमार सहेली को देखने गई थी। सुहानी को उपहार में देने के लिए, उपहार का अर्थ होता है बच्चों भेंट। जब हम जन्मदिन में किसी को गिफ्ट देते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उपहार। तो सुहानी को उपहार में देने के लिए उन्होंने एक अच्छी सी किताब लाने का वादा किया था। यानी उसकी माँ ने एक अच्छी सी किताब सुहानी को गिफ्ट देने के लिए की, किया था। राधिका की माँ जब लौटी तो लाल कागज़ में लिपटा एक पैकेट उनके पास था। राधिका ने उत्सुकता से पैकेट खोलकर उपहार की किताब निकाली। किताब सुनहरी डोरी से बंधी थी। पैकेट खोलते समय डोरी टूट गई। राधिका को बहुत दुख हुआ। माँ का हाथ थामे राधिका सुहानी के घर की ओर चली।
आसपास ऐसी कोई दुकान नहीं थी वहाँ वैसी सुंदर डोरी मिल सके। यानी कि राधिका भी बहुत निराश हो गई। अपनी सहेली के लिए जो उसने उपहार लिया था, उसकी डोरी सुनहरे रंग की वो टूट गई थी। अब वो अपने मित्र को कैसे ही उपहार देगी, वो सोच रही थी। लेकिन चलते चलते एकाएक एकाएक का अर्थ होता है अचानक, एकाएक राधिका को बार से लटका रिब्बन दिख गया। माँ माँ देखो, वह तुरंत बोल पड़ी, उस रिब्बन को देखो, बिल्कुल सुहानी के सुंदर रिब्बन जैसा है, है ना? बाड़ पर से रिब्बन उतारकर राधिका की माँ ने उपहार उसमें बाँध दिया। उपहार पर अपना रिब्बन बंधा देखकर सुहानी खुशी से उछल पड़ी। मेरे जन्मदिन का यह सबसे बढ़िया उपहार है। बालों में रिब्बन बांधकर सुहानी ने केक काटा। दोनों सखियां खिलखिला रही थी और उनकी माँ मुस्कुरा रही थी। तो देखा बच्चों, सच्ची मित्रता अनमोल रत्न है। एक सही मित्र, एक अच्छी मित्र ने सुहानी को उसका रिब्बन वापस लौटा दिया। जैसे भी आया, लेकिन रिब्बन सुहानी के पास पहुंच गया क्योंकि वो उसका था। तो बच्चों, हमारे जीवन में मित्रता का बहुत मोल होता है, ये हमें अवश्य ये बात जाननी चाहिए। इस लेख के द्वारा भी आपने ये समझा। उम्मीद करती हूँ आप भी अपने मित्रों के साथ सहयोग करेंगे और ऐसे ही जीवन बिताएंगे। अब आप इसका अभ्यास स्वयं कीजिए।